हाय फ्रेंड, स्टडी अड्डा के यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज जो है मैथ का जो SSC MTS का पेपर था 20 दो 2011 के, उसके क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये टोटल 25 क्वेश्चन मैथ में पूछे जाते हैं SSC MTS में, तो इसको हम दो पार्ट में डिस्कस करेंगे, 12 एंड 12 क्वेश्चन का। दोनों पार्ट दो से तीन घंटे के अंतराल में अपलोड हो जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्लेलिस्ट में जाके एक बार सारे वीडियो चेक कर लें। उसमें जैसे इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, जियोग्राफी, बायोलॉजी, सब इतने सारे वीडियो हैं जो आपके बहुत काम के हो सकते हैं, तो उसको आप एक बार चेक कर लें और अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, तीन क्रमागत धनात्मक संख्याओं के वर्गों का योग 365 है, तद अनुसार उन संख्याओं का योग कितना है। देखिए इसके लिए कोई फार्मूला नहीं होता, कोई फार्मूला लगाने की जरूरत नहीं है। आप अगर ऐसे करेंगे, माना पहला x है, दूसरा x प्लस वन है, तीसरा x प्लस टू है, फिर इनका वर्ग करके 365 करेंगे तो इसमें भी बहुत ज्यादा आपको टाइम लग जाएगा। आपको क्या करना है, ऑप्शन पकड़ना है। देखिए जैसे 30 है तो आपको गेस करना है कि कैसे तीन संख्याओं का योग 30 हो सकता है जो क्रमागत हो। तो आप देखेंगे तो ये होगा 9, 10, 11, ये 33 है। यहाँ पे देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा 10, 11, 12। सेम इस तरह 36 देखेंगे तो क्या हो जाएगा 11, 12, 13। एंड अब 45 चेक करेंगे तो क्या हो जाएगा, 45 के लिए आपका 12, 13, 12, 13, 14 तो नहीं होगा, तुरंत आप ये नहीं होगा तो 13, 14, 15 कर लीजिए। 5, 4, 9, 3, 12 ये भी नहीं होगा, 14, 15, 16 कर लीजिए तुरंत। 6, 5, 11, 4, 15, देखिए ये हो सकता है, आप तुरंत चेक कर लीजिए। 6, 5, 11, 4, 15 और 45, ठीक है। अब आपको क्या करना है, देखना किनके वर्गों का योग नियर अबाउट 365 होगा। तो देखिए ये सब बहुत पास पास के हैं, तो आप इसमें बीच का जो है वो चूज कर लीजिए। देखिए ये 9 से स्टार्ट है, ये 11 से, ये आपका बीच का होता है, ये 20 से स्टार्ट है। तुरंत इनके वर्गों का वर्ग करके जोड़ लीजिए, 100, 121 और 144, 4 1 5, 4 2 6, 365 आ गया। मतलब आपका आंसर क्या होगा, 33। तो ऐसे क्वेश्चन को आप ऑप्शन से ही कीजिएगा, तभी आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, व्यंजक के योगफल में इकाई का अंक कितना है। देखिए इकाई के अंक के लिए अगर आपको चाहिए तो हम मैं पूरा सीरीज बना दूंगा, एक, एक से दो लेक्चर लगेंगे आपको, पूरा कोई भी कैसा भी दे दे आप इकाई का अंक क्लियर कर लोगे। नहीं तो ये क्वेश्चन कैसे लगेगा, देखिए जैसे 5 है, 5 का कुछ भी स्क्वायर कर लीजिए, 5 स्क्वायर कर लीजिए, क्यूब कर लीजिए, पावर 4 कर लीजिए, सबके इकाई का अंक 5 ही आएगा।
इसी तरह छः है, छः का कुछ भी कर लीजिए, स्क्वायर कर लीजिए, क्यूब कर लीजिए, फोर कर लीजिए, सबके इकाई का अंक छः ही आएगा। अब जिस संख्या के अंत में थ्री रहता है, लास्ट में जिस संख्या के थ्री रहे, उसमें क्या करते हैं, जो पावर रहता है, जैसे यहाँ पे 54 पावर है तो इसको फोर से डिवाइड कर देंगे, किससे, चार से डिवाइड कर देंगे, 54 अपान फोर। देखिए डिवाइड कीजिए इसको, 54 को किससे, चार से, चार एकम चार, पाँच चार एक, चार को उतारेंगे, चार तीन बारह, चौदह में से बारह गया दो। ये जो रिमाइंडर बचे, बचेगा आपका, जो शेषफल बचेगा वो तीन के पावर में कितना आएगा, जैसे तीन के पावर कर दिए उसको, उसको तीन जो शेषफल है आप बचेगा उसको तीन के पावर में रखिए और आपका इकाई का अंक पता चल जाएगा। तीन के पावर दो कितना होता है, तीन त्रिक के नौ, तो इकाई का अंक आपका क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। इसी अगर तीन के पावर तीन आता तो तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस में इकाई का अंक क्या हो जाएगा आपका, सात हो जाएगा। अब क्या कीजिए, इन तीनों को जोड़ दीजिए, पांच छह नौ, पांच छह ग्यारह नौ बीस, तो इकाई का अंक क्या हो गया, जीरो। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसका, जीरो हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन इस तरह करते हैं। अगर आपको लगता है कि इकाई के अंक पे मुझे वीडियो बना देना चाहिए तो आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं जरूर बना दूंगा। इससे आप क्या है, किसी भी इकाई के अंक का किसी भी आ, कोई भी आपके पास क्वेश्चन रहेगा तो उसका इकाई का अंक तुरंत 30 से 35 सेकंड के अंदर फाइंड कर लेंगे। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए ए बी के तुलना में तीन गुना बेहतर कामगार है। क्वेश्चन का कहने का मतलब समझिए, ए है और बी है। ए बी की तुलना में तीन गुना बेहतर काम कामगार है, मतलब अगर ए कोई काम एक दिन में करेगा तो बी उसको तीन दिन में करेगा। ये बात क्लियर हो गई। इसलिए वह कोई कार्य बी की तुलना में उससे 40 दिन कम अवधि में कर सकता है। अब ये जो डिफरेंस है इनके बीच का कितना है, दो है, लेकिन इसका आंसर दे दिया है कितना है, ये 40 दिन है। क्वेश्चन में यही तो दिया है, जो इनके बीच का डिफरेंस है कितना है, 40 दिन। तो दो के बराबर आपका जब 40 दिन दिया तो आप एक निकाल सकते हैं, दो बराबर 40 दिन तो एक बराबर कितना हो जाएगा, 20 दिन। अब ये एक की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दीजिए, मतलब ए कोई काम 20 दिन में करता है और बी कोई काम 20 तीन साठ दिन में करता है। तो अब आपको ये चीज पता चल गया कि ए कोई काम 20 दिन में करता है, बी कोई काम 60 दिन में करता है। आगे क्या पूछ रहा है, तो दोनों मिलकर वही कार्य कितने दिन में करते हैं। तो आप जब इनका एलसीएम ले लेते हैं तो इनका क्या आ जाता है, टोटल वर्क। इनका एलसीएम कितना आएगा, 60 आएगा। तो टोटल वर्क मतलब 60 काम। अब ए एक दिन में 20 काम करता है, टोटल कितना, सॉरी ए जो है 20 का 20 दिन में 60 काम कर लेता है, तो एक दिन में वो कितना करेगा, तीन। ए जो है 20 दिन के अंदर 60 काम खत्म कर लेता है, तो जब एक दिन में तीन काम करेगा तभी तो 60 काम खत्म कर लेगा, और बी एक दिन में एक काम करेगा तभी 60 दिन में वो खत्म कर लेगा 60 काम।
तो टोटल कितना हुआ? ए प्लस बी मिल के एक दिन में कितने काम करते हैं? चार। उनको करना कितना है टोटल काम? साठ। तो कितने दिन में खत्म कर लेंगे? साठ बटा चार मतलब पंद्रह दिन में वो जो है टोटल काम खत्म कर लेंगे। तो हमारा आंसर क्या होगा? ए प्लस बी मिल के पंद्रह दिन में पूरा काम खत्म कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखें। देखिए, ये क्वेश्चन आप पहले खुद से लगाइए, वीडियो को पॉज कर दीजिए और खुद से लगाइए, उसके बाद देखिए आपका मेथड और मेरा मेथड सेम है क्या। देखते हैं ये क्वेश्चन कैसे करते हैं। देखिए क्या दिया है, यदि मैं रुपए सौ में ग्यारह पुस्तकें खरीदता हूँ, मतलब रुपए यहाँ पे लिख दीजिए और यहाँ पे लिख दीजिए क्वांटिटी, रुपए सौ में ग्यारह पुस्तक और रुपए दस दस पुस्तकें रुपए एक सौ दस में बेच देता है। क्या करता है? दस पुस्तकें यहाँ पे बाय करता है, ये खरीदता है और ये क्या करता है? सेल करता है। ठीक है, पहले इसका मेथड देखेंगे, उसके बाद मैं आपको एक फॉर्मूला बताऊंगा। हो सकता है आपको फॉर्मूला पता हो, मेथड ना पता हो। तो देखिए इसमें क्या करते हैं हम, क्वांटिटी, जो क्वांटिटी है इसको बराबर कर देते हैं किसी तरह। अब इसको आप दो तरह से क्वांटिटी बराबर कर सकते हैं, दोनों के बीच डिफरेंस एक है तो एक का दाम आप निकाल लीजिए, 110 बटा दस करेंगे तो एक का दाम आ जाएगा आपका 110 बटा दस करेंगे 11। अब 11 इसमें ऐड कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, ये 100 रुपए में 11 पुस्तक जो है बाई करता है और सेल कितना करता है 121। जब 11 यहाँ पे ऐड करेंगे तो 121, 11 पुस्तक 121 रुपए में सेल करता है। तो उसे 11 पुस्तक में प्रॉफिट कितनी हुई, 21 रुपए की। यहां से आपको यह पता चल गया 11 पुस्तक में उसको प्रॉफिट हुई 21 रुपए में। कभी-कभी ये होता है कि एक का दाम निकालना मुश्किल होता है, तो आप क्या कर लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए। मतलब जो ये नीचे 10 है, 10 का गुणा पहले 100 में कीजिए और फिर 11 में कीजिए, इसको लिख दीजिए। फिर ये जो 11 है, 11 गुणा 100 में कीजिए, सॉरी 110 में कीजिए और 11 गुणा यहाँ नीचे करके दोनों का आप चेंज कर देंगे तो दोनों सेम आ जाएंगे। ठीक है, तो अब हमें मिल गया 11 पुस्तक को में उसको प्रॉफिट कितने की होती है, 21 रुपए की। तो एक पुस्तक का प्रॉफिट कितना हो गया, इक्कीस बटे ग्यारह। ये एक पुस्तक का प्रॉफिट है। अब पूछ कह रहा तो मुझे प्रत्येक पुस्तक पर कितने प्रतिशत लाभ हुआ। लाभ बराबर क्या होता है, जो आपका प्रतिशत लाभ बराबर क्या होता है, प्रॉफिट अपॉन सीपी गुणे हंड्रेड, यही होता है। प्रॉफिट कितना हुआ है, इक्कीस बटा ग्यारह। सीपी क्या है, वो बाई कितने में करता है, सौ पुस्तक खरीदता है कितने में, सॉरी सौ रुपए में वो कितना खरीदता है, ग्यारह पुस्तक। सौ रुपए में वो कितना खरीदता है, ग्यारह पुस्तक। तो एक का सीपी क्या हो गया, एक का सीपी हो गया आपका सौ बटे ग्यारह गुणे सौ। प्रॉफिट आप, आपका निकल जाएगा। इसको सही से लिख लेते हैं, इक्कीस बटे ग्यारह गुणे सौ, जो यहाँ पे बटे ग्यारह होगा वो ऊपर चला जाएगा और गुणे सौ, ये कट गया कट गया कट गया, मतलब आपको कितने परसेंट का प्रॉफिट हुआ, इक्कीस परसेंट का। तो आप ऐसे डायरेक्ट निकाल सकते हैं। अब आइए देखते हैं फॉर्मूला क्या होगा। आप फॉर्मूला याद कर सकते हैं तो फॉर्मूला याद करके भी आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं। देखते हैं, देखिए, फॉर्मूला क्या होगा? परसेंटेज लाभ, प्रतिशत लाभ। प्रतिशत लाभ बराबर क्या होगा? मान लेते हैं यदि ए वस्तु को एक्स रुपए में खरीद कर ए वस्तु को एक्स रुपए में खरीद कर बी वस्तु को वाई रुपए में बेचा जाता है। देखिए फॉर्मूला क्या होगा? ए वस्तु को एक्स रुपए में खरीद कर बी वस्तु को वाई रुपए में बेचा जाता है। तो इसका फॉर्मूला क्या होगा? परसेंटेज लाभ बराबर Y A minus X B upon X B गुड़े हंड्रेड। अब वैल्यू पुट करते हैं। Y क्या है? Y रुपए में बेचा जाता है। तो 10 पुस्तकें रुपए 110 में बेच दी जाती हैं। तो 110 गुड़े ए क्या है? ए वस्तु को एस एक्स रुपए में खरीदा जाता है। तो कितने वस्तु खरीदा जाता है? 11 पुस्तकों को। तो गुड़े 11 माइनस दस गुड़े सौ अपॉन दस गुड़े सौ इंटू हंड्रेड। अब जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो 110 गुड़े ग्यारह आपका आ जाएगा 1210 माइनस हजार अपॉन हजार गुड़े सौ बराबर 21 परसेंट आंसर आ जाएगा। तो यही फॉर्मूला है। आप मेथड से ज़्यादा लगाइए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि मेथड दिमाग में बना रहता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक बिल में 35 परसेंट छूट देने पर 35 परसेंट छूट देने पर दो बार क्रमबद्ध 20 परसेंट की छूट देने पर रुपए 22 का अंतर आता है। तो देखिए, दो बार क्रमबद्ध 20 22 रुपए 22 का अंतर आ जाता है। तो दो बार क्रमबद्ध पहले हम टोटल निकाल देते हैं कितना परसेंट होता है। तो इसके लिए फॉर्मूला लगा देंगे x plus y minus X Y upon hundred percent. ये फार्मूला आप लोगों को याद ही होगा। तो लगा देते हैं कितना आएगा, twenty plus twenty minus four hundred upon hundred means ये कितना आ गया, थर्टी सिक्स परसेंट। ठीक है, तो दो बार क्रमबद्ध बीस बीस परसेंट की छूट कितनी होती है, थर्टी सिक्स परसेंट। और एक बिल में पैंतीस परसेंट छूट देने पर क्या कर रहा है, एक बिल में पैंतीस परसेंट छूट देने पर और दो बार क्रमबद्ध बीस बीस परसेंट की छूट देने पर, मतलब छत्तीस परसेंट की छूट देने पर, दोनों में जो डिफरेंस आता है वो रुपए बाईस के अंतर के बराबर होता है। मतलब एक परसेंट बराबर बाईस बोल रहा है। अब मान लेते हैं कि हमारे पास कितना था, सौ रुपए था, तो सौ का छत्तीस परसेंट छत्तीस होगा, सौ का पैंतीस परसेंट पैंतीस होगा, दोनों का डिफरेंस कितना आ गया, एक रुपए आ गया। लेकिन ये कह रहा है ये एक रुपए नहीं है, ये कितना है, बाईस रुपए है। तो इसको बाईस बनाने के लिए क्या करेंगे, हम इसमें बाईस का गुणा करेंगे। तो जब हम इसमें बाईस का गुणा करेंगे तो हम इसमें भी बाईस का गुणा करेंगे, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, बाईस सौ। तो हमारा आंसर क्या होगा, ट्वेंटी टू हंड्रेड, बाईस सौ जो है हमारा आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ऐसे क्वेश्चन बहुत सिंपल होते हैं, आप लोग कई बार लगाए होंगे, लगाने की जरूरत तो है नहीं, लेकिन अप्रोच देखते हैं। कुछ लोग कुछ दूसरी तरह से करते होंगे, कुछ लोग यहाँ पे x की वैल्यू रखते होंगे, ये y की वैल्यू रखते होंगे, ये सब बहुत लंबा पड़ जाता है। जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन मिले तो आप क्या कीजिए, एक ही चर रखिए, मीन्स Y से डिवाइड कर दीजिए ऊपर। तो जब y से ऊपर डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा? Five x upon y minus two x upon y seven x upon y plus two y upon y, sorry ये y था, तो ये आपका कट गया। अब आपका इक्वेशन क्या बन गया, ये देखिए आपका इक्वेशन क्या बन गया, five x upon y minus two upon seven x upon y plus two. तो अब x अपान y बराबर आपको पता है कितना है, थ्री इस टू फोर। अब ये वैल्यू पुट कर दीजिए, पांच गुणे तीन बटे चार माइनस दो, ठीक है, और सात गुणे तीन बटे चार प्लस दो। अब आपको नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, इस एक बटे चार को बाहर करना है। तो जब एक बटे चार बाहर करेंगे तो पांच गुणे तीन, अब यहाँ पे ऐसी क्या वैल्यू रखें कि जिससे चार से भाग देने पे दो बचे, तो आठ रखेंगे। तो अब देखिए इसको इससे गुणा करेंगे, पांच गुणे तीन बटा चार, फिर यहाँ पे माइनस दो, सेम हो गया, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। फिर एक बटे चार बाहर कीजिए, सात गुणे तीन प्लस आठ, बस सॉल्व सॉल्व हो गया। इसको काट दीजिए, पंद्रह में से आठ गया, कितना बचा सात, और सात रखे इक्कीस आठ उनतीस, हमारा आंसर आ गया seven by twenty nine. Option number three जो है हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। I hope आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। नेक्स्ट पार्ट जो है ट्वेल्व क्वेश्चन बच रहे हैं, वो नेक्स्ट पार्ट में दो से तीन घंटे में मैं लेते आऊंगा। और जो जो भी आपको टॉपिक कवर करना है मैथ का, वो नीचे आप नीचे कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, मैं जल्दी जल्दी कवर करा दूंगा मैथ, क्योंकि अब मैं मैथ पे ही लगूंगा। साथ में वो सब वीडियो आपके आते रहेंगे जीएस के। दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्त और उनका महत्तम समापवर्त का चार गुना है, ठीक है। मीन्स क्या बोल रहा है, दो संख्याओं का लघुत्तम एल सी एम को एक्स मान लेते हैं और महत्तम समापवर्तक को एच मान लेते हैं, ठीक है। क्या बोल रहा है, चार गुना है लघुत्तम समापवर्त उनके महत्तम समापवर्तक का चार गुना है। मीन्स अगर महत्तम समापवर्तक एस है तो लघुत्तम कितना है, फोर एक्स, लिख देता हूं। अगर ये x है तो ये कितना है, फोर एक्स। साथ ही उन दोनों का योगफल 125 है। बस बात क्लियर हो गई। 125 दिया है तो x की वैल्यू निकल जाएगी five x upon five, x बराबर कितना हो गया 25। मीन्स लघुत्तम कितना हो गया 100, x की वैल्यू यहाँ पे पुट कर रहे हैं, और महत्तम कितना हो गया 25। अब आपको एक फॉर्मूला आप लोगों को पता होगा, क्या होता है, लघुत्तम गुणे महत्तम, लघुत्तम गुणे महत्तम बराबर क्या होता है, दोनों संख्याओं का गुणनखंड ए इंटू बी। तो यदि एक संख्या 100 है, अब एक संख्या की वैल्यू है, देखिए क्या करते हैं, 25 गुणे 100 और एक संख्या की वैल्यू 100 है तो दूसरी पूछ रहा है, ये कट गया, दूसरी आगे हमारी कितनी होगी 25। तो आंसर क्या होगा हमारा 25 जो है हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले।
देखिए, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। भाग के एक प्रश्न में भाजक अपने भागफल का दस गुना, ये सिंपल है, झूठी ले लिया, फिर भी कर देता हूँ, और शेषफल का पाँच गुना। यदि शेषफल छियालीस हो, हमें शेषफल पता है फोर्टी सिक्स है, ठीक है। अब क्या कर रहा है, शेषफल का पाँच गुना क्या है, भाजक अपने भागफल का दस गुना और शेषफल का पाँच गुना, मीन्स शेषफल का पाँच गुना, तो ये पाँच गुना कितना होगा, पाँच का गुणा कीजिए, पाँच छह तीस को जीरो ऐसे लगा तीन, पाँच चौके बीस, तीन तेईस, दो सौ तीस। और किसका दस गुना है, भागफल का दस गुना, मतलब भागफल यहाँ पे तीस होगा तो ये दो सौ तीस, दस गुना। अब आपको ये वैल्यू निकालनी है, ये वैल्यू क्या, इसका गुणा कर दीजिए, दो सौ तीस गुणे तेईस कितना आ जाएगा। अब कुछ लोग क्या करते हैं, जल्दी जल्दी में टाइम कम रहता है इसलिए दिमाग नहीं लगाते हैं। अगर यहाँ पे ऑप्शन रहता फाइव टू नाइन जीरो तो तुरंत टिक मार के आगे बढ़ जाते हैं। आपका रिमाइंडर भी 46 बच रहा है, इसको मत भूलिए, तो 46 इसमें ऐड कर दीजिए, नौ चार तेरह। अब ये आपका आंसर आएगा कितना, फाइव थ्री थ्री सिक्स जो है आपका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर फोर। ए और देखिए ये क्वेश्चन पहले आप अपने मन से लगाइए, वीडियो को पॉज कीजिए, अपने मन से लगाइए, फिर मैं इस क्वेश्चन का बहुत अच्छा ट्रिक बताता हूं आपको। देखते हैं ए और बी की मासिक आय, तो इनका क्या दिया है, आय दिया है, आय दिया है ए और बी का कितना, नाइन इस टू एट, और उनके खर्च का अनुपात दिया है कितना, एट इस टू सेवन। जब ये क्वेश्चन आप करें तो पहले देखिए क्या इन दोनों का डिफरेंस सेम है। अगर इन दोनों को डिफरेंस सेम मिल जाए तो ये बचत हो जाती है। क्या हो जाती है, बचत। ये आय और खर्च है तो बचत। अब यहाँ पे दिया है यदि उनमें से प्रत्येक का बचत रुपए 500 हो तो एक की मासिक आय कितनी होगी, मतलब एक की वैल्यू दे दिया है कितना, 500, ए की वैल्यू दिया है 500, तो क्या पूछ रहा है, ए की मासिक आय। बचत की वैल्यू कितना दिया है 500, बचत हमारी कितनी है वन, वन की वैल्यू कितना दिया है 500, तो पूछ रहा है ए की मासिक आय, मतलब 9 की वैल्यू पूछ रहा है। जब एक बराबर 500 तो 9 बराबर 500 से आप इसमें गुणा कर देंगे और कितना आ जाएगा 4500, मीन्स कितना 4500, ऑप्शन नंबर थ्री होगा। ठीक है, आगे बढ़े। बाकी ऐसे क्वेश्चन पे मैं आपको डिटेल एक वीडियो बना के दे दूंगा जिसमें अगर इनका डिफरेंस सेम ना आए, कम आए, ज्यादा आए, तो वो क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं उसका पूरा डिटेलिंग मैं एक अगले वीडियो में आपको दे दूंगा। तीन संख्याओं का औसत दिया है, ये तो सिंपल एवरेज का क्वेश्चन है। तीन संख्याओं का औसत means x plus y plus z upon three, यही होता है औसत। तीन संख्याओं का औसत 135 दिया है, मतलब इक्वल टू 135। सबसे बड़ी संख्या दे रखा है 195, शेष दोनों के बीच का अंतर दे रखा है, मतलब अगर एक संख्या x है तो दूसरी x प्लस ट्वेंटी होगी, upon three equal to one thirty five, ये पूरा दे रखा है। तो जब आपको सबसे बड़ी संख्या दे रखा है तो टोटल वैल्यू निकाल लीजिए आप। तीन से यहाँ पे गुणा कर दीजिए, कितना आ जाएगा? तीन पचे पंद्रह, एक तीन तरीका नौ एक दस, चार सौ पाँच, one ninety five plus x plus x plus twenty equal to कितना हो जाएगा? फोर ज़ीरो फाइव। अब यहाँ पे टू जोड़ दीजिए, कितना आ गया? पाँच, नौ दो ग्यारह, एक, मीन्स पाँच, नौ दो ग्यारह, एक और एक एक दो दो सौ पंद्रह plus two x equal to four zero five. तो टू एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा? Four zero five minus two one five. दो सौ पंद्रह क्या करेंगे? घटा देंगे। पाँच में से पाँच गया ज़ीरो, दस में से एक गया बचा नौ, तीन में से दो गया एक, कितना आ गया? One ninety. Divide by x, तो one ninety upon two equal to कितना आ जाएगा? नाइन्टी फाइव। तो हमारा आंसर कितना होगा? नाइन्टी फाइव। हमारा आंसर कितना होगा? Ninety five. Thank you friends, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हम जल्दी से SSC mts का जितना एग्जाम हुआ है, सबके मैथ के क्वेश्चन जितने भी आए हैं सब कवर कर लेंगे। 6 से 7 अप्रैल तक सब कवर हो जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करके मुझे बताएं कि ये वीडियो ऐसे सीरीज और लानी है कि नहीं, जिससे फिर से ये सीरीज शुरू कर सके। तो थैंक यू दोस्तों।